जब भी आप देख सकते हो यह है फोल्डीभ खाटला मतलब है क्या बात है मैं खुद एसा पलोट एक लिए यह बार देखरा हूँ जो भी फूरा इस पलोट में आपको जो भी दीख रहा है तो इसके बारे मैं थोड़ा डीटेल जानते क्या है ति Key यह आपको 1050 पे पड़ेगा और यह बेवी बेड़े 2000 रुपिया में पड़ेगा यह वाला यह बेवी बेड़े 500 के लिए 2000 में पड़ेगा फिर यह देखे ट्रावेलिंग बेड़े पूरा फोले बले और प्योर एसे इसका एक बार फोल करके दिखाऊ नहीं हाँ है यह मलब बहर कहीं जाते हो आप गुमने के लिए तो कार बार में कहीं भी रख सकते हो अपने आघ में देख सकते हो और जितु बढ़ाइस का यह उसा रहेगा 202 का एक बाल्ब क्या बात है गया गए अब देख सकते हैं पूरा फट हो जाएगा देख सकते हैं एक दम हाथ में लेकर चला जाना और इसका कपड़ा है ना गाई जो भी एक दम हैवी मजबूत ही उसकी हाओ इन लोगों ने पूरे इसका बेगा जाएगा बेग में आजाएगा इसका बेग भी आपको साथ में मिल जाएगा क्या बात यह आपको बाइसोपचास रुपय में पड़ेगा बाइसोपचास के मस्त है इसका कलर जो भी जाएगा इसमें भी चार अलग अलग यहां सामने दिखाई दे रहा है ठीक है यह वाला मेरे को कलर भी अच्छा लगा मस्त है और यहां पर इसके जैसा से हम चेरी चेर भी सब फोड़ेबल है मतलब फूल जाता है तो इसका रेट क्या है जी तुबाई यह आपको 27 में पड़ेगा और इसका वजन का कैपीशिटी चार सो कि लो ओके यह चार सो केजी तक आपका वजन उठा सकता है और 27 में पड़ेगा आपको एच्छेर सात में है नहीं चेर अलग से लेने पड़ेगा ठीक है तो यह कितना वजन जेल पाएगा 120 केजी 120 केज़ लगता तो नहीं पर शेट बोलें तो हो सकता है और यहां पर देख सकते हो यह वाला बेड के वाला भी मस्त है तो यह तो स्टीनों एक जैसा ही है यह थोड़ा अलग है आप देख सकते हो यह आ यहां पर देख सकते हो यहां पर इन लोगों का सेटिंग रहता है ठीक है ठीक है आपको फूरा रिलेक्स करना है तो पूरा भी रिलेक्स कर सकते हो तो इसका रेट क्या पड़े है यह आपको 265 रूपियम पड़ेगा और हमारा मेन्युपिक्शर ही है पूरा एक खुद का ही मेन्यु वॉल्चलर है ओके तो यहां पर आप देख सकते हो गाईज यह वाला है चेटी यह भी पूरा फोल्डिंग चेटी है है हईड्रोलिक शेटी है ओकि आप देख सकते हैं अब जूबी फोर्णीशल होगे यहा आमान रख सकते हो तो जी तो इसका रेड़ बता दीजिए यह आपको तीन भाई छे का दीवान है वह आपको पांच अजार में पड़ेगा और भाई छे का पेंतालिसों रूपिया में पड़ेगा एक बार पूरा दिख लिजिए संजबाई नजडिक से दिखा हो एकदम कर यह वाला देखेगा यह भी सिंगल का है यह मस्त है यह थोड़ा डिजाइनिंग में आप देख सकते हो यह जो जो दिया है आइटेम थोड़ा अलग एड हुआ है यह भी फोल्डिंग है तो इसका रेड़ बता यह जी तुबार यह आपको पैंतालीसों रूपिया में दो जार का गद्दा ओके मस्त है तो यहां पर देख सकते हो यह ओफिस टेबल बनाते हैं तो आपको भी यह जो साथ कलर को अवेलेबल है जो भी टेबल जाए चोटा बड़ा इसके बारे में डिटल दिजा यह आपको 3000 से लेके 10,000 तक मिल जाएगा साइज के इस आप से टे मिल जाएगा आपको यह रहा यह न कॉम्पीटर पार्टिकल का है फ्लाइका तो आपको अब देना पड़ेगा ठीक है और वहां पर ब्लेग कलर का अलमारी है बेड है नहीं बेड है या अलमारी है फोल्डिंग बेड है वह भी देख लेते है ठीक है आओ जी तुबाई पा पर्टिकल का भी जाए यह दोनों मिल जाएगा यहां पे बीजेख सकते हो मस्त डीजाइन है यह वाला ओके बेड ये पूरा फ्वल्डिंग है आपको दिखा देटेए ठीक है अब देख सकते हो हो तो कुलर देखेंगा इसका सायं तो अलग और है सबस्क्रािव ऑर देख सकते होiones ब्लेक हैं ब्राउण जदा तर तो ब्राउन एवाला ब्लेक वाइट है टो यहां पे देख सकते ओए यह जूला यह यह इंद लोगों का सुनरी टाइप का भी कलर है आप दिख सकते हो अब यह पुरा लोहे का है यह सेट अगा और पूरा वेरिंग वाला यह आपको तेरह जार पांसों में पड़ेगा और यह कितने आदमी का वजन उठा सकता है में बेचने के लिए तीन आदमी ओके आप देख सकते हैं यह भी खुद का इसका एजनसी है यह जो सेर आप देख सेर यहां पर लिखा हुआ है बालाजी मल्टीर सेर तो इसका भी खुद का वह है एजनसी तो जीतु भाई इसके बारे में रेड़ बताओ यह एक सो सतर रुपिया पड़ेगा यह आप टेबल देख रहे हुआ है यह आपको एक सो सतर रुपिया में पड़ेगा मस्त है ब्लेक भी है दो कलर अवेलबर है आप देख सकते हैं यह खाली आपको एक सो सतर में पड़ेगा और कॉंटेटी का रेट तो इधर उधर हो जा बाला जी वाला यह और बद देख सकते हैं तूरा प्लास्टिक का सेर फिस दिजाईं पूरा प्लास्टिक का सेर था बड़ू right baby you